1.62 करोड़ जो टूरिस्ट हैं उन्होंने कश्मीर में विजिट किया और जिस ये 75 साल तारीख जो है उसको बताता है।
उन्होंने कहा कि जी अब हम पाकिस्तान से बात नहीं करेंगे।
इसका जिम्मेदार किसको ठहराएं, किसके सर पे सेहरा सजाएं, किससे सवाल पूछें?
जिस तरह अमित शाह साहब ने बड़ा क्लियरली,
और उन्होंने कहा कि हम जो है वो पाकिस्तान के साथ किसी किस्म की कोई बात नहीं करेंगे।
हफ्ते से मुल्क भर की तमाम टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को बंद कर दिया जाएगा। 1600 फैक्ट्रियां पहले भी बंद हो चुकी हैं। 50 लाख मुलाजमतें ख़त्म और 3 करोड़ लोग मुतासिर होंगे।
अब टूरिज्म जो है बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रहा है, बहुत ज़्यादा लोगों ने आना शुरू किया है।
वहाँ पर टूरिस्ट की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। क्या पाकिस्तान में भी जो कश्मीर है वहाँ के टूरिज्म को प्रमोट हो रही है या नहीं?
मैंने खुद पाकिस्तान का जो आज़ाद कश्मीर है उसको विजिट किया हुआ है। ज़ाहिर बात है वहाँ जाते हुए खौफ आता है। The reason behind is के वहाँ कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कोई इंटरनेट नहीं है वहाँ।
जलसों में काफ़ी रश था।
छोटा सा क्लिप देखा, आप देख सकते हैं यहाँ पर बात हो रही है इंडियन में जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं कश्मीर में, उसको लेकर बात हो रही है। और अमित शाह ने अभी हाल ही में उत्तरी कश्मीर में एक रैली की है जिसको लेकर पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन था। और पाकिस्तानी मीडिया में कमर चीमा बोल रहे हैं कि कश्मीर में इतने टूरिस्ट आए हैं ये और वो, आगे आप वीडियो में देखेंगे। हालांकि पाकिस्तान का जो जैसे आप आगे देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके का रिएक्शन है। पहले पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब।
थोड़ा टाइम पहले एक विज़िट किया कश्मीर का, यानी इंडियन साइड का जो कश्मीर है वहाँ का उन्होंने दौरा किया और मुख्तलिफ़ लोगों से उनकी मुलाकातें हुई और कुछ जिसे कहते हैं कि पब्लिक एड्रेस भी किया। बहुत सारी चीज़ें हुई। उससे पहले भी काफ़ी एक जिसे कहते हैं कि हाइप क्रिएट की गई थी कि अमित शाह साहब ने विज़िट करना है क्योंकि इंटीरियर मिनिस्टर है हिंदुस्तान के। और उन्होंने वहाँ पे जाके क्या बात की कि मैं पाकिस्तान से बात नहीं करना चाहता और मैं सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर के लोगों से बात करना चाहता हूँ और उन लोगों से भी नहीं करना चाहता या उन लोगों से भी नहीं करूँगा अगर जो लोग पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं या पाकिस्तान की बात करते हैं। अब टूरिज्म जो है बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रहा है, बहुत ज़्यादा।
Bharat के जो होम मिनिस्टर अमित शाह साहब, उन्होंने एक बारामूला डिस्ट्रिक्ट जो है कश्मीर में, वहाँ पे एक एड्रेस किया पब्लिक रैली को और उन्होंने कहा कि हम जो है वो पाकिस्तान के साथ किसी किस्म की कोई बात नहीं करेंगे, दुश्मन फो पाकिस्तान के साथ, जिसे दुश्मन कहते हैं, साथ कोई बात नहीं करेंगे। और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड जो पार्ट है कश्मीर का, वो उसकी आज़ादी तो ज़ाहिर बात है, वो जो ऑटोनॉमी है वो तो उन्होंने ले ली थी और सेंटर जो है उसको माइक्रो मैनेज कर रहा है। अब ये चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग जो उन्होंने वहाँ पे बैठ के बातें की हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं।
उन्होंने कहा जी इंडिया पाकिस्तान से बात नहीं करेगा, इंडिया जो है उन फैमिली से बात नहीं करेगा जो यहाँ पे पुराना रूल कर रही हैं। सो it means कि जो नरेंद्र मोदी साहब की जो पार्टी है वो ये चाहती है कि एक नया पॉलिटिकल लीडरशिप जो है वो कश्मीर में खड़ी की जाए और वो जो लीडरशिप है वो आगे जाके चीज़ों को उसको लेके चले। अब इलेक्शन जो हैं वो होने हैं, लेकिन हम जो गुजर्स हैं, पहाड़ीज हैं बारामूला के, उनके साथ बात करेंगे और जो कश्मीर की यूथ है उससे बात करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने बड़े पैमाने पे वहाँ पे जिसे कहते हैं ना पैसा भी फेंका है। और जो पूरे क्रॉस इंडियन मीडिया अगर आप देखें तो वहाँ पे आपको ये पता चलेगा कि जितनी भी जो रिपोर्टिंग हो रही है that is all. मिसाल के तौर पे मैं देख रहा था कि वो उन्होंने कहा जी कि 1.62 करोड़ जो टूरिस्ट हैं उन्होंने कश्मीर में विजिट किया और जिस ये 75 साल तारीख जो है उसको बताता है। एट टाइम मेरे जहन में ये सवाल आता है कि जो पाकिस्तान में हमारे पास जो आज़ाद कश्मीर है, हुकूमत पाकिस्तान की उसके लिए क्या पॉलिसी है? मिसाल के तौर पे अगर लेट से कि इंडिया के अंदर वो एक फिल्म पॉलिसी उन्होंने इंट्रोड्यूस कराई और वो बेसिकली क्या है जी कि कश्मीर में भी शूटिंग होगी और सारे वहाँ पे जो टूरिज्म को लेके जाया गया। मैंने खुद पाकिस्तान का जो आज़ाद कश्मीर है उसको विज़िट किया हुआ है। ज़ाहिर बात है वहाँ जाते हुए खौफ आता है। The reason behind is के वहाँ कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कोई इंटरनेट नहीं है वहाँ। और एक मेरा ख्याल है कोई सरकार की कंपनी है जो इंटरनेट प्रोवाइड करती है। और अदर दैन that अगर वहाँ पे आप होटलिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, लोग जो हैं वो कदरे दरमियाने होटल हैं वहाँ पे, हल्के होटल हैं वहाँ पे, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह का नहीं है। सो इंडियन गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि भाई आप मकबूजा कश्मीर में जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसमें आप पैसा फेंकें, लोगों को रोज़गार दें, सिक्योरिटी अपरेटस को हाई कर दें, ताकि अगर वहाँ पे टूरिस्ट आ रहे हैं या बाकी लोग आ रहे हैं, फिल्म मेकिंग के लिए लोग आ रहे हैं, तो उनको हर किस्म की जो है ना वो आज़ादी मिले। अब ये जो करोड़ों लोग वहाँ पे जो टूरिस्ट आ रहे हैं, जैसे मैंने पहले कि क्रेडिट पाकिस्तान के पास तो डाटा ही कोई नहीं, मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो डाटा शेयर कर सकती है कि आज़ाद कश्मीर में कितने टूरिस्ट गए। Bharat की आपको लीडरशिप को और उन लोगों को ये क्रेडिट देना पड़ेगा कि वो डाटा के ऊपर बड़ा फोकस करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा है जी कि अब देखें ना, ये सारा मीडिया को वो जिस तरह यूज़ कर रहे हैं और वो that basically creates a lot of, जिसे कहते हैं ना, साउंड्स क्रिएट करता है। मिसाल उन्होंने कहा जी हम जो है ना, हम जो टेरर टू टूरिज्म जा रहे हैं, टूरिज्म हॉटस्पॉट बनाएंगे कश्मीर को। अब ये सारा मीडिया जब उसको पिक करता है, लोग जब इसको देखते हैं और फिर आप देखते हैं कि इंटरनेशनली जो है वो उनकी एक्सेप्टेबिलिटी, उनकी क्रेडिबिलिटी भी बढ़ रही है। जबकि ऑन the other side मैं आज देख रहा था जो मूडीज है उसने पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है उसको वल्नरेबल और एट रिस्क पर डाल दिया है। उन्होंने मेरा ख्याल है उसकी क्रेडिट रेटिंग जो है उसको Caa1 कर दिया फ्रॉम B3, क्योंकि गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं है, वल्नरेबिलिटी।
खत्म आपने देखा किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया बात कर रही है। भारत में जो कश्मीर में एक्टिविटीज़ हो रही हैं और ऐसा लग रहा है कि कश्मीर में आने वाले समय में कुछ दिनों में इलेक्शन दिख रहे हैं, तभी अमित शाह ने ये रैली वगैरह स्टार्ट की है और हो सकता है कि बहुत जल्द कश्मीर में इलेक्शन हो। आपको बता दूं कि कश्मीर में आर्टिकल 35A और 370 5 अगस्त 2019 के बाद से हटा दिया गया था, जिसके बाद वहां पर परिसीमन होना था नए तरीके से। परिसीमन मतलब जैसे कि किसी एरिया में अगर आबादी बढ़ती है तो वहाँ पर जो विधानसभा की सीटें हैं, जो छोटे छोटे वार्ड हैं, उनके नंबर बढ़ेंगे, इस तरीके से बात करी। और लद्दाख का जो एरिया है वो अलग हो चुका है, तो लद्दाख तो आपको पता है कि एक भारत की सबसे बड़ी लोकसभा का इलाका है अगर एरिया वाइज काउंट करें, हालांकि आबादी में तो बहुत छोटा है वो, तो एरिया वाइज काउंट करें तो वो सबसे बड़ा लोकसभा का इलाका है। और कश्मीर में परिसीमन होगा, उसके बाद इलेक्शन होगा, फिर देखते हैं कि जम्मू की आबादी ज़्यादा आती है और सीटें बढ़ेंगी, ये सब चीज़ें होनी है। तो पाकिस्तानी मीडिया का इसी को लेकर रिएक्शन था। हालांकि आपको बता दूं कि पाकिस्तान इस तरीके की बातें करता रहेगा, भारत से कभी रिश्ते सही नहीं होंगे। अगर पाकिस्तान को भारत से रिश्ते सही करने हैं तो उनके पास एक ही ऑप्शन है कि वो कश्मीर को भूलें। और भारत का भी सीधा सीधा पाकिस्तान को जवाब रहता है कि भारत नहीं, हम पीओके पर बात करेंगे, पीओके आप हमें कब दोगे। तो इस तरीके से है। अभी राजनाथ सिंह ने हाल ही में आपने देखा होगा एक स्टेटमेंट दिया था जिसमें उन्होंने बोला था कि 1971 में हमारे पास अच्छा मौका था कश्मीर, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको लेने का, जो कि बिल्कुल सच है। हमने पाकिस्तान के फ़ौजियों को ऐसे नहीं छोड़ना था, हमें पाकिस्तान से कश्मीर का इलाका मांग लेना चाहिए था। एटलीस्ट हमें वो इलाका तो मांग लेना चाहिए था जिससे कि हम अफ़गानिस्तान तक बिना पाकिस्तान के रास्ते अफ़गानिस्तान पहुंच सकें, और जिसके लिए हमने काफ़ी चाबहार, ईरान और ये बहुत लंबा रूट बनाया, तो इंडिया अपनी टेरिटरी से सीधे पाकिस्तान को बिना टच किए पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान पहुंच सकता था। इस तरीके का तो हमें एरिया ले ही लेना था। अब।